हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डॉक्टर दुर्गा शंकर शुक्ला, मैं हेल्थी इंडिया चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों जानते हैं ईसीजी को जल्दी से पढ़ते हैं। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ECG kya hota hai? Electrocardiography. Electrocardiography technique of recording of electrical activity generated by the cell of heart that reaches the body surface. जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज हार्ट की सेल्स जो होती हैं करती हैं उसी को रिकॉर्ड करने की टेक्निक इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी कहते हैं। Electrocardiogram is the graph obtained by the एबटिंग। जो ग्राफ प्राप्त होता है उसको इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कहते हैं। और इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ किस के कहते हैं? Electrocardiograph is the machine that record the ECG. Consist of a sophisticated galvanometer that detect and record change in electromagnetic potential between positive and negative pole. Machine को ही इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम कहते हैं। आइए ये देखिए ईसीजी का डिस्क्रिप्शन देखा है। Rhythm rate, QRS complex, P wave, PR interval, QRS complex, ST segment, T wave, U wave, QT intervals, सबका कलर में दिखाया गया है कैसे क्या कौन कौन से कलर में क्या, पी वेव का कलर, पी आर का, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स का, एस टी सेगमेंट का, टी वेव का, सारे इंटरवल दिखाए गए हैं कलर कोडिंग में। ये आप देख के पता कर सकते हैं। ये देखिए इसमें क्या बेसिक डिफ्लेक्शन एंड इंटरवल दिखाया गया। पी वेव एट्रियल डिपोलराइजेशन शो करता है, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन शो करता है, टी वेव क्या करती है वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन शो करती है, यू वेव क्या करती है रिपोलराइजेशन ऑफ पुरकिंजे फाइबर करता है। देखिए इस हार्ट में ये एस ए नोड है, एक तो ए वी नोड है। इसमें कलर कोडिंग में दिखाया गया एस ए नोड को ब्लैक से, ए वी नोड को रेड से और बंडल ऑफ हिस को पीले से और पुरकिंजे फाइबर को ब्लू से दिखाया गया है। जो कंडक्शन है इसे पी वेव में देखिए दिखा रहे हैं सारे कलर, और सारे कलर को टी वेव को अच्छी तरीके से दिखाया, एस टी सेगमेंट को दूसरे कलर से सबको दिखाया गया है इसमें। अब आते हैं नॉर्मल ईसीजी का इस होता है। इसमें सब पी आर इंटरवल कितना होता है, क्यू आर एस ड्यूरेशन कितनी होती है, क्यू टी इंटरवल कितना होता है, आर आर इंटरवल क्या होता है, पी क्यू आर एस वेव को स्क्वायर के में कितनी स्क्वायर की होती है, ये सब दिखाया गया है। कितने मिली वोल्टेज की होती है, आर आर इंटरवल कितना होता है, एस टी सेगमेंट कितना होता है, ये सब जे पॉइंट कहाँ होता है इसमें दिखाया गया है। आइए ये पॉकेट है, इससे कैसे ईसीजी का इंटरप्रिटेशन करते हैं ये देखते हैं। इसमें से क्या, इसमें क्या दिखाया गया है। ये देखिए पी, पी क्यू इंटरवल मतलब पी आर इंटरवल को दिखाया गया कितना होता है। पी आर इंटरवल 120 टू 200 मिली सेकेंड होता है। ऐसे पी वेव कितनी होती दिखाया गया है, क्यू टी इंटरवल कितना होता है वो दिखाया गया है, पी आर की हाइट कितनी थी इसमें ये सब दिखाया गया है। ईसीजी की normal value, period in milli second, amplitude in millivolt में दिखाया गया है।
अभी देखते हैं A V nodal recently tachycardia का narrow Q R S complex, P wave hidden in Q R S, A V recently can lead to repolarization, repolarization disturbance and S T depression. इसमें देखिए ये दिखाया गया है। कंप्लीट आर बी बी में क्या होता है, widening of Q R S, Q R S की वाइडनिंग रहेगी, delay of terminal negativity in V one, V one में मोर देन 0.3 सेकेंड होता है, फ्रिक्वेंसी आर एस आर पैटर्न होता है। वी वन में repolarization disturbance V one two V three में देखिए दिखाया गया है। ये डिविएशन का एंगल दिखाया गया है इसमें, right axis, axis deviation, normal axis कितनी होती है, एक्सट्रीम एक्सिस डिविएशन कितना होता है, ये इसमें दिखाया गया है। आते देखते हैं अब इसमें देखते हैं कैसे क्या आता है। Form of S T depression and J point, upward sloping करके होता है एस टी डिप्रेशन। ये देखिए ऐसा करके दिखाया, अपवर्ड स्लोपिंग में एस टी डिप्रेशन ये दिखाया गया है अपवर्ड स्लोपिंग में, और हॉरिजॉन्टल स्लोपिंग में एस टी डिप्रेशन दिखाया गया है, और डाउनवर्ड स्लोपिंग में इसका एस टी डिप्रेशन दिखाया गया है। दोनों तरफ से देख सकते हैं। Normal finding strong physical activity, typical और फॉर्म ऑफ मायोकार्डियल इस्कीमिया दिखाया गया, कैसे कहाँ का होता है तो कैसे ये आता है। नॉन क्यूबेब मायोकार्डियल इन्फार्क्शन कैसे होता है, sub endocardial infarction of anterior wall with T wave inversion over anterior precordial lead और no S T elevation, no R loss और नो क्यू वेव्स। ये आइए अब देखते हैं कि मायोकार्डियल इन्फार्क्शन में ई सी जी का क्राइटेरिया कैसे क्या आता है। अर्ली स्टेज में फ्यू मिनट में हुआ तो टाल टी वेव दिखाई देगी। अगर स्टेज फर्स्ट है मतलब अप टू 6 आवर हो गया है तो एस टी एलिवेशन होगा, आर वेव होगी और स्मॉल क्यू वेव होगी या नहीं, क्यू वेव नहीं दिखाई देगी। अगर इंटरमीडिएट स्टेज है मतलब मोर देन 6 आवर बीत चुका तो एस टी एलिवेशन दिखेगा विथ टी वेव इन्वर्जन होगी, लॉस ऑफ आर वेव होगा और, और Q wave infarct Q wave होगी। स्टेज सेकेंड में क्या आता है, अगर कुछ दिन बीत चुका है, एक दिन बीत चुका है तो क्यू वेव दिखाई देगी, टी वेव इन्वर्जन होगा और एस टी नॉर्मलाइजेशन हो जाता है बिल्कुल। स्टेज थर्ड में क्या होता है, रेजिडुअल होता है मतलब परसिस्टेंस क्यू वेव दिखाई देगी, loss of R wave, R wave loss हो जाएगी और टी वेव नॉर्मलाइज हो जाएगी। या ये देखिए एम आई का क्या था, एंटीरियर वा-, वाल एम आई वी वन से वी वन और वी सिक्स में दिखाई देगा, इंफीरियर वाल M I second third A V F में दिखाई देता है।
अब कौन सा एम आई होगा तो किस में दिखाई देगा, ये इस इसमें दिखाया गया है, आप देखिए।
इसमें देखिए जैसे एपिकल होता है तो फर्स्ट लीड में, एवीएल में, V two, V three, V four में दिखाई देगा। एंट्रोसेप्टल है तो V, V two, V three में दिखाई देगा। और एंट्रोलेटरल है तो फर्स्ट लीड में और एवीएल में दिखाई देगा। अगर पोस्टेरोलेटरल है तो ये थर्ड और एवीएफ में दिखाई देगा। अगर इंफीरियर है तो सेकेंड, थर्ड एवीएफ में दिखाई देगा। राइट वेंट्रिकल्स में है तो ये थर्ड में दिखाई देगा, एवीएफ में दिखाई देगा, बी फोर में दिखाई देगा और वी टू में दिखाई देगा। ये वाल जो एम आई होता है किसमें दिखाई देगा वो बताया गया। आइए देखते हैं कि इसके डायग्नोसिस क्या क्या होती है एम आई की, कौन कौन सी डायग्नोसिस में क्या क्या मिलता है। ए बी ब्लॉक होगा तो consistent delay in conduction P R interval, more than consistent delay होगा, more than twenty, more than two hundred milli second होगा, जो P R interval more than two hundred milli second होगा। नंबर दो पे A B block Mobitz type first में क्या होगा, इंटरमिटेंट कंडक्शन फ्लोर होगा with missing of Q R S complex, progressive prolongation of P R interval. इसमें क्या prolongation of P R interval होता है मोबिट्स टाइप फर्स्ट में और drop of Q R S complex होता है। अब मोबिट्स सेकंड में क्या होता है, P R interval remain same होता है या नॉर्मल रिमेन होता है, drop of Q R S complex होता है। A B block total block में क्या होता है, जैसे complete conduction block of all electrical impulsion between atria and ventricles, atria and ventricles beats independently. जो एट्रिया और वेंट्रिकल्स होते हैं इंडिपेंडेंटली बीट करने लगते हैं, उसमें कोई कोरिलेशन नहीं पाया ना पी और क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स में कोई रिलेशन नहीं होता है। कितनी drop Q R S complex पता नहीं। हाइपरट्रॉफी का थी लेफ्ट एट्रियल इनलार्जमेंट कब होता है, जब पी वेव पॉइंट वन सेकेंड से ज़्यादा हो और पार्ट पार्ट और इसमें किसमें वी वन में ऑप्टेन बाई वी वन लीड में बाईफेजिक पी वेव दिखाई देती है, वी वन लीड में बाईफेजिक पी वेव दिखाई देती है। आइए देखते हैं कि राइट एट्रियल इनलार्जमेंट कब है, एलिवेटेड पीक पी वेव मिलेगी, इसमें क्या एलिवेटेड पीक पी वेव मिलेगी, particularly early in second lead में, थर्ड लीड में और ए वी एफ में दिखाई देता है। और राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी में क्या होता है, ये राइट एक्सिस डेविएशन में दिखाई देगा, sometime right bundle branch block में दिखाई देगा। लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी किसमें दिखाई देगा, लेफ्ट एक्सिस डेविएशन में दिखाई देता है। और कार्डाइटिस कार्डियोमायोपैथी क्या होती है, एक्यूट पेरिकार्डाइटिस में क्या होता है, simultaneous S T elevation on the anterior Posterior typically originated from S wave can be misinterpreted as myocardial infarction. इसमें एस टी एलिवेशन वही दिखाई देता था एक्यूट का पेरिकार्डाइटिस में, simultaneous S T elevation on the anterior और posterior typically originating from S wave and can be misinterpreted as myocardial infarction. और हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी में क्या होता है? Sign of left ventricle hypertrophy होता है, सोकोवा इंडेक्स कहते हैं। Varying S T segment change without classic localization and deep inverted T wave. Dilated cardiomyopathy कैसे होती है? Non specific repolarisation and disturbance होता है। आइए अब आगे देखते हैं इसमें क्या होता है। हाइपोकैलेमिया में क्या मिलेगा? इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस वाली बीमारी में क्या होता है? हाइपोकैलेमिया होती है, इसमें एस टी डिप्रेशन होता है, प्रोमिनेंट यू वेव हो सकती है, may be merge into T wave. Hyperkalaemia में क्या होता है? टाल पीक टी वेव मिलेगी, दैट लेटरल फ्लैटेंड होगी या फ्लैटेंड होगी, broad Q R S Q R S complex हो सकता है। Finally tachycardia arrhythmias can occur resulting in bradycardia या एसिस्टोल अगर हाइपरकैलेमिया होता है तो। हाइपर हाइपोकैल्शियमिया में क्या होगा? प्रोलोंगेशन ऑफ क्यूटी इंटरवल होता है। हाइपरकैल्शियम में shortening of the corrected QT interval, QT interval short होगा। ECG changes in indication by digitalis में क्या होगा? डिजिटल सैलो एस टी डिप्रेशन होगा, ए बी ब्लॉक पॉसिबल हो सकता है। लॉन्ग क्यूटी इंटरवल क्या था? Abnormal prolongation of corrected QT interval. अब आके देखते हैं दूसरे में क्या होता है। ये एट्रियल फिब्रिलेशन विथ ब्रैडीकार्डिया क्या होता है? नो पी वेव। जो एट्रियल फिब्रिलेशन या विथ ब्रैडीकार्डिया नो पी वेव होती है and irregular isoelectric line, bradycardia and absolute arrhythmias होता है। ये देखिए bradycardia, no P wave. Atrial fibrillation क्या होता है? नो पी वेव, इरेगुलर होता है आइसोइलेक्ट्रिक लाइन में। Atrial frequency of more than 300 पर मिनट बीट होती है, पर मिनट बीट होती है with absolute arrhythmia and ventricle rate होता है मोर देन 90 बीट पर मिनट होता है। एट्रियल फ्लटर में एट्रियल फ्रिक्वेंसी 240 टू 300 बीट पर मिनट होती है और sawtooth like P wave with regular irregular ventricle conduct through the AV node. ये देखिए सॉटूथ लाइक दिखाई देता है ये पी वेव। एट्रियल टैकीकार्डिया क्या होता है? Regular P wave at the rate of 100 to 200 beat per minute. Some of the P wave are negatively in the second third AVF. Sinus tachycardia क्या होता है? Supraventricular tachycardia with frequency of more than 90 beat per minute होता है।
और सिक साइनस सिंड्रोम क्या होता है? Alternating tachycardiac atrial fibrillation, atrial flutter, atrial tachycardias, bradycardic arrhythmias, sinoatrial block और sinus bradycardia, sometime and AV block occur. Sustain ventricular tachycardia, broad QRS complex at the rate of more than 90 beat per minute, broad sustain ventricular tachycardia BT. आइए आगे फिर देखते हैं क्या क्या हो रहा है। वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन क्या होता है? कायोटिक वेंट्रिकुलर इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज होता है, बिल्कुल ऐसे। प्रीमैच्योर वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन में क्या होता है? Extra beat with a broad and bizarre QRS complex compensate pause. Bizarre देखिए दिखाई देगा, ये देखिए बिजारे, ये प्रीमैच्योर वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन होता है। बाइजेमिनस क्या होता है? Every sinus beat is followed by the premature ventricular conduction, ये देखिए इसमें दिखाता है, इसे बिजीमिनस कहते हैं। ट्राई, ट्राइजेमिनस किसको कहते हैं? Every second sinus beat is followed by a PVCV, preventricular conduction, premature ventricular conduction, ये दिखाया गया है। बंडल ब्रांच ब्लॉक क्या होता है? Incomplete left bundle branch, left bundle branch block क्या होता है? Widening of QRS complex more than 0.10 second but less than 0.12 second. Often R reduction over the anterior. Complete bundle, left bundle branch block क्या होता है? Widening of QRS count more than 12 second, delay of terminal negativity in V6, ये देखिए दिखाया गया है। अब आते हैं लेफ्ट एंटीरियर फैसिकुलर ब्लॉक क्या था? No widening of the QRS but left axis deviation होता है। लेफ्ट पोस्टीरियर फैसिकुलर ब्लॉक होता है, no widening of QRS but right axis deviation होता है। और ब्राइडी एरिथमियाज क्या होता है? ऐसे block sino auricular node block कहता है। Prolongation of sino atrial conduction time not visible on ECG, ऐसे ऐसे ब्लॉक वेंकी ब्लॉक कहते हैं। Progression prolongation of the SA conduct with the ultimate interruption in conduction, sinus interval shorten until a break occur which is shorter than 2 P P interval. देखिए इसमें चित्र में दिखाया गया है। ऐसे ब्लॉक मोबिट्ज फर्स्ट में क्या होता है? Intermittent sinus pause that re a multiple of sinus interval.
आइए देखते हैं फिर से इसको क्या होता है कि फर्स्ट डिग्री एवी ब्लॉक क्या होता है, जिसमें होता है फर्स्ट डिग्री एवी ब्लॉक में क्या होता है, P R interval more than 0.2 second होता है। Most common cause of first degree AV block में क्या होता है, ये सारे होते हैं काज होते हैं इसके, कोई भी काज हो सकता है इनमें चीज़ों से। स्पेशली इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस से ही होता है, जिसे हाइपोकैलेमिया और हाइपोमैग्नीसीमिया हो सकता है। सेकेंड डिग्री ए बी ब्लॉक में क्या होता है, बेंची ब्लॉक टाइप मोबिट्ज़ फर्स्ट में क्या होता है, इसमें progressive prolongation of P R interval और on consecutive followed by P A blocked P wave, drop of Q R S complex, progressive prolongation of P R interval तो ड्रॉप ऑफ क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स होता है मोबिट्ज़ फर्स्ट में, सेकेंड डिग्री हार्ट वाला। और मोबिट्ज़ सेकेंड में क्या होता है, इन पी आर इंटरवल कांस्टेंट होता है और drop of Q R S complex होता है। थर्ड डिग्री हार्ट ब्लॉक में क्या होता है, इरेगुलर पी पी इंटरवल होता है, इरेगुलर आर आर इंटरवल होता है। No relation between the P wave and Q R S complex होता है। So P R interval will appear variable. Fourth Q R S complex impulse look different from the others. This is because it is from different accessory pacemaker in the ventricle than the other Q R S complex. ये पूरे दूसरी तरफ काज दिखाया गया है। राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक क्या होता है, broad Q R S complex of more than 0.12 second duration, R S R pattern मिलता है या एम शेप पैटर्न मिलता है इसमें राइट बंडल ब्रांच ब्लॉक में, जिसे चित्र में दिखाया गया आप वी वन में लीड में देख सकते हैं, किसमें दिखेगा, वी वन में। और लेफ्ट बंडल ब्रांच ब्लॉक क्या होता है, Q R S widening at the least more than 1 2 second, और there should not be any Q wave in either lead first और, और lead V six. Predominantly negative Q R S in lead V one. There may be an initial small R wave in lead V one. Lead V one में सो आइदर क्यू एस और आर एस कॉम्प्लेक्स, क्यू एस पैटर्न या आर एस पैटर्न पाया जाएगा किसमें, लीड वी वन में। S T segment change opposite to the dominant QRS component. T wave change in the same direction as the ST segment. ये देखा लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी में दिखाया गया है कैसे मिलता है लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी। इसमें क्या होता है, Accompanied by ST segment depression, asymmetrically negative T wave, green arrow से दिखाया गया है। आते हैं एमआई क्या होता है, एमआई को जान लेते हैं। सेप्टल एमआई किसमें पाया था? वी वन बी में, वी टू में पाया था। कौन से सस्पेक्टेड आर्टरी वो में दिक्कत होती है? लेफ्ट एंटीरियर डिसेंडिंग आर्टरी में। एंटीरियर वाल एमआई किसमें पाया था? वी थ्री, वी वी फोर में। ये इसमें दिखाया गया जो एमआई होता है किस लीड में कहाँ का है, तो किस लीड में देखा जा सकता है और कौन सा आर्टरी इन्फेक्ट करेगी, ये आप देख के प-, प-, चित्र को देख के समझ सकते हैं। बाकी आगे हम सब बता दिए। ईसीजी रिदम क्या होती है? नॉर्मल साइनस रिदम दिखाया गया, वेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया वीटी दिखाया गया कैसे होता है, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन दिखाया गया है, प्रीमेच्योर वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शन क्या होता है, एट्रियल फ्लटर क्या होता है, एट्रियल फिब्रिलेशन क्या होता है, इनके बारे में हमने आगे बताया दिया। या आपको भी ईसीजी स्ट्रिप दिखाया कैसे दिखाई देगी। और ब्रैडी टैकीकार्डिया एट्रियल फ्लटर क्या होता है, साइनस अरेस्ट कैसे दिखाया जाता है और साइनस पास क्या होता है, कैसे होता है, ये इसमें दिखाया गया। आइए ईसीजी का इंटरप्रिटेशन फटाफट देखते हैं कैसे होता। अब देखिए इज द पी वेव, अगर पी वेव है यस, अगर है तो ठीक, अब नॉर्मल है, है लेकिन अब नॉर्मल है या बिल्कुल नहीं है। अगर है तो क्या हो सकता है, चलिए देखते हैं। अगर पी वेव है तो पी वेव है तो is P wave always related Q R S complex. अगर P wave Q R S complex से ऑलवेज रिलेटेड है यस, तो क्या होगा, मीजर पी आर इंटरवल। अगर पी आर इंटरवल को मीजर करते हैं, अगर नॉर्मल है तो साइनस रिदम है, अगर लॉन्ग है तो फर्स्ट डिग्री हार्ट ब्लॉक है। अगर मान लो P wave is not related to Q R S complex नहीं है, मान लो सम टाइम है तो सेकेंड डिग्री ए बी ब्लॉक हो सकता है। अगर बिल्कुल नहीं है तो थर्ड डिग्री ब्लॉक हो सकता है। No Q R S ventricular steal हो सकता है। अब आते हुए होते अगर पी वेव है एबनॉर्मल है तो देखते हैं अगर रेट, फिर रेट देखते हैं, अगर 300 पर मिनट है तो एट्रियल फ्लैटर हो सकता है, या इन्वर्टेड प्री या पोस्ट क्यू आर एस है तो जंक्शनल हो सकता है। आइए जैसे मान लीजिए पी वेव नहीं है तो क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स देखते हैं, Q R S complex narrow है, फिर देखते हैं रेगुलर है कि इरेगुलर है। अगर रेगुलर है तो एट्रियल जंक्शन जंक्शनल होता है, रिदम हो सकती है। इरेगुलर है, नैरो भी है, इरेगुलर है तो ए एफ हो सकता है। अब देखते हैं अगर क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स वाइड है, अगर वाइड है तो रेगुलर है तो वेंट्रिकुलर हो सकता है, अगर इरेगुलर है तो एबरेंट ए एफ वेंट्रिकुलर हो सकता है। अगर नॉन है, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है ही नहीं, वी एफ स्टोल हो एस स्टोल हो सकता है। ये दोस्तों ये इंटरप्रिटेशन का तरीका होता है, ये चार्ट को बिल्कुल याद कर लें।
दोस्तों, अगर ECG समझ में आया तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद और चैनल को LIKE और SUBSCRIBE कर दें। मैंने पूरी कोशिश की है समझाने की, जितना मुझे आता था। ये ECG आसान नहीं है, ECG पढ़ने का तरीका यही है। धन्यवाद मित्रों।